नालागढ़ कालूझंडा के समीप हिमाचल की सीमा से तीन किलोमीटर दूर तीन पॉजिटिव मामले प्रकाश में आए हैं, जिसको लेकर सोलन जिला प्रशासन ने इस क्षेत्र को हाई अलर्ट घोषित कर दिया है। किसी को भी इस क्षेत्र में आने जाने की अनुमति नहीं है। आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति के लिए विशेष प्रबंध कर दिए गए हैं। उपायुक्त सोलन के सी चमन ने सभी लोगों से प्रशासन का सहयोग करने की अपील की है। साथ ही ये चेतावनी दी, दी है कि अगर कोई भी संपूर्ण लॉकडाउन के नियमों की अवहेलना करेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उपायुक्त ने बताया कि नालागढ़ की सीमा से करीब तीन किलोमीटर दूर हरियाणा बनोई के खुदा बख्श क्षेत्र में तीन कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, जिसके चलते मंधाला बॉर्डर को भी पूरी तरह सील कर दिया गया है। क्षेत्र की किसी को भी हिमाचल में आने की अनुमति नहीं है। मंदरा के आसपास का क्षेत्र को बफर जोन भी घोषित किया गया है। लोगों को घरों से बाहर निकलने की अनुमति नहीं है और जरूरी सामान की आपूर्ति ऑनलाइन ही की जा रही है।
ये एहतियात पहले ही ले ली थी। हमने बॉर्डर पहले ही सील कर दिए, अभी पूरा पूरा लॉकडाउन कर दिया है। अब बिल्कुल हमारे मंधाला जो हमारा बॉर्डर है नालागढ़ का, वहाँ से तीन किलोमीटर दूर खुदा बख्श बलोई में तीन केस पॉजिटिव हरियाणा में पाए गए। तो बफर जोन में हमारा क्षेत्र भी कुछ आ जाता है, मंधाला और रोटी वाला, हमने उसको पूरा सील कर दिया है। वहाँ पे पहले से हमने ये था कि कोई इंटर स्टेट मूवमेंट यहाँ से नहीं है, तो पूरी एहतियात है, लोगों को घर में बिल्कुल कर दिया गया है। तो हम ये व्यवस्था चालू रखेंगे और होम डिलीवरी मैकेनिज़्म को स्ट्रेंथन किया गया है और ये मैकेनिज़्म यही एक तरीका है, इसको काफ़ी लंबे समय तक हमें कुछ देर तक हमें रखना पड़ेगा। तो वहाँ पे अभी जो है हम वहाँ पे एक्टिव केस फाइंडिंग एक्टिविटीज़ हम शुरू कर रहे हैं। A C F house to household survey हो रहा है और वहाँ पे जितनी भी गाड़ियाँ अंदर जाएगी, जो हमारा कंटेनमेंट जोन तीन किलोमीटर का बनता है, इसमें कोई एक्टिविटी कोई मूवमेंट नहीं है। जो गाड़ियाँ एसेंशियल कमोडिटी से अंदर जाएगी और बाहर जाएगी उसको पूरी तरह सैनिटाइज कर दिया जा रहा है। क्षेत्र को डी हाइपो सोडियम हाइपोक्लोराइड से फायर ब्रिगेड के माध्यम से डी इसको सैनिटाइज किया जा रहा है। तो ये सारी एहतियात हम बरत रहे हैं और इसके लिए सारे जो हम कर्मचारी क्षेत्र के मुस्तैदी से कार्य कर रहे हैं। हमने कंटेनमेंट जोन एक तो बद्दी में बनाया है, तीन किलोमीटर और पाँच किलोमीटर का जो आगे बफर जोन है वो है, एक नालागढ़ में है, क्योंकि नालागढ़ में ये टीजे कनेक्शन की जो मस्जिद में पाए गए थे तीन आदमी, उसके तीन किलोमीटर में हमने कंटेनमेंट जोन बनाया, एक बद्दी में अपना झाड़ बाजे का बनाया है।